Maharashtra के Ratnagiri के Khed जिले में एक गांव Tumbbad. दिलचस्प बात यह है कि Tumbbad वास्तव में मौजूद है। Tumbbad भारत में एक नई अनोखी जगह के रूप में उभरा है, पर ग्रामीणों के अनुसार यहाँ की क्या मान्यताएं हैं? क्या Tumbbad गांव रहस्यमय है, धार्मिक है या शापित है? क्या Tumbbad की कहानी वास्तविक है या काल्पनिक है? और भारतीय पौराणिक कथाओं में Hastar कौन था और उसकी किंवदंती कितनी सच है? तो चलिए जानते हैं। दुनिया समृद्धि की देवी द्वारा बनाई गई थी, जिसने 16 करोड़ देवी देवताओं को जन्म दिया। पृथ्वी उसका गर्भ थी और उसके पास सोने और अनाज के बड़े भंडार थे। इस गर्भ से उसका पहला बच्चा उसका पसंदीदा और उसके बच्चों में सबसे दुष्ट Hastar पैदा हुआ। वह एक दिव्य प्राणी के रूप में जन्मा। Hastar के इरादे नेक नहीं थे। वह देवी के धन पर नियंत्रण हासिल करना चाहता था, जबकि उसने उसे सोना रखने दिया। उसके 16 करोड़ भाई बहनों ने उस पर युद्ध की घोषणा कर दी। जैसे ही उसने अनाज के लिए हाथ बढ़ाया, कमजोर और उनके हमलों को झेलने में असमर्थ Hastar की मां ने उसे बचाया और वापस अपने गर्भ में रख लिया। लेकिन इसकी एक कीमत थी कि उसकी कभी पूजा नहीं की जाएगी, जैसे अन्य देवी देवताओं की पूजा की जाती थी। वास्तव में उसका नाम हटा दिया जाएगा और अनंत काल के लिए किसी भी ग्रंथ में सेंसर कर दिया जाएगा। Tumbbad में Hastar को हिंदू देवता के रूप में दिखाया गया है, लेकिन भारतीय पौराणिक कथाओं में Hastar का कोई उल्लेख नहीं है, क्योंकि Hastar के जीवन को बख्शने के लिए देवताओं की शर्तों के अनुसार Hastar का सारा उल्लेख मिटा दिया जाना था। Hastar को उसके परिवार द्वारा नीचे गिराए जाने का मिथक ग्रीक पौराणिक कथाओं के बड़े देवताओं टाइटन से मिलता जुलता है, जो ओलंपियन के पूर्ववर्ती थे। गैया में जन्मे ग्रीक धरती माता की आकृति जो Tumbbad के बहुतायत की देवी के लिए खड़ी हो सकती थी, लेकिन क्रोन्स टाइटन्स का नेता था, जिसे अंततः ज्यूस ने अपने ही बेटे के द्वारा नीचे गिरा दिया था। एक और पौराणिक पात्र जो Hastar से मिलता जुलता है वह है mammon. कहानी बाइबल के नए नियम में पाई जाती है। एक वस्तुओं के देवता। मोन का नाम ही हिब्रू शब्द है, जिसका अर्थ है पैसा। उसे एक ऐसी इकाई के रूप में संदर्भित किया जाता है जो लालच को आमंत्रित करते हुए संसारिक धन का वादा करती है। Tumbbad के स्थानीय लोगों का मानना है कि इस क्षेत्र में भूमिगत एक विशाल खजाना है, इसे उनके पूर्वजों ने संरक्षित किया था और कुछ कोंकणी ब्राह्मणों ने अपने लाभ के लिए भूले हुए भगवान की भूत जैसी आत्मा को बुलाया, जो उसकी शांति और संतोष को छीनते हैं, धन का आशीर्वाद देने के लिए वापस आते हैं, जो आने वाली पीढ़ियों को जाता है। तो वहीं कई लोगों का मानना है कि यह काल्पनिक कहानी है। आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों और ग्रामीणों के अनुसार Tumbbad वास्तव में छिपे हुए खजानों का स्थान है। स्थानीय लोगों का मानना है कि Tumbbad में पुश्तैनी खजाना छुपा है, जिसकी कीमत किसी भी संख्यात्मक आंकड़े से परे है। गांव के स्थानीय लोगों का कहना है कि गांव के किसी प्रमुख क्षेत्र में एक प्राचीन खजाना है, जो जमीन में दबा हुआ है, लेकिन कोई भी सही स्थान नहीं जानता, या इससे भी अधिक लोग अज्ञात कारणों से इसके बारे में बात करने से डरते हैं। Tumbbad गांव की कहानी कोई वास्तविक कहानी नहीं है, लेकिन यह गांव ही प्रसिद्ध मराठी उपन्यास श्रीपद नारायण पेंडसे की कृति Tumbbad से खोट की पृष्ठभूमि के रूप में काम करता है। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें अवश्य बताएं। साथ ही इस आर्टिकल के बारे में आपकी क्या राय है ये भी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर करें और ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।